यशस्वी जायसवाल। यशस्वी जायसवाल भारतीय क्रिकेट के एक उभरते हुए सितारे हैं जिन्होंने IPL 2023 में अपने अविश्वसनीय प्रदर्शन से दुनिया को चकित कर दिया है। यदि आप एक सच्चे क्रिकेट प्रशंसक हैं, खास करके भारतीय क्रिकेट प्रशंसक हैं, तो आप यशस्वी जायसवाल के नाम को अनदेखा नहीं कर सकते। इस युवा प्रतिभा ने 2023 के IPL सीजन में अपने असाधारण बल्लेबाजी कौशल से क्रिकेट की दुनिया में तूफान ला दिया था। यशस्वी जायसवाल को जो खास बनाता है वो है उनकी लगातार प्रतिभा, जिसे उन्होंने अपने अंडर 19 दिनों के दौरान भी प्रदर्शित किया, जहां उन्होंने खुद को एक शक्तिशाली हिटर के रूप में स्थापित किया। साल 2020 में Rajasthan Royals के लिए IPL की शुरुआत करने के बाद से यशस्वी जायसवाल ने लगातार उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। प्रेरित होने के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि हम यशस्वी जायसवाल की मनोरम यात्रा में डुबकी लगाने की कोशिश करेंगे, जहां आप उनके प्रारंभिक जीवन, खिलाड़ी प्रोफाइल, शानदार क्रिकेट करियर और बहुत कुछ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हुजूरान फै आपके साथ और आप देख रहे हैं Mahin Sports. पहले जान लेते हैं यशस्वी जायसवाल है कौन। यशस्वी जायसवाल का जन्म 28 दिसंबर 2001 को सूरीवाउआ भदोही उत्तर प्रदेश में हुआ है। छह भाई बहनों के परिवार में वो चौथी संतान है। उनके माता पिता भूपेंद्र जायसवाल और कांचन जायसवाल है। जब वो 10 साल का था तो यशस्वी आज़ाद मैदान में क्रिकेट प्रशिक्षण लेने के लिए मुंबई के दादर चले गए थे। चूँकि दादर मैदान बहुत दूर था, वो बाद में कालदेवी मोहल्ले में चला गया था। वहाँ उन्हें छोटे छोटे काम करने के बदले एक डायरी की दुकान में रहने की जगह मिल गई थी। दुर्भाग्य से दुकानदार ने उन्हें निकाल दिया था क्योंकि यशस्वी का पूरा ध्यान क्रिकेट पर था। वित्तीय कठिनाइयों का सामना करने के बावजूद यशस्वी की प्रतिभा और दृढ़ संकल्प के उन्हें बाधाओं को दूर करने और उस खेल में सफलता हासिल करने में मदद की जिसे जिसके बारे में वो भावुक है। यशस्वी जायसवाल का परिवार और सदस्य। यशस्वी जायसवाल के परिवार में आठ सदस्य है। यशस्वी के पिता का नाम भूपेंद्र जायसवाल और मात उनकी माता का नाम कांचन जायसवाल है। यशस्वी जायसवाल के पिता एक छोटी सी हार्डवेयर की दुकान चलाते थे। यशस्वी छह भाई बहनों में चौथी संतान है और उनकी परवरिश एक साधारण परवरिश में हुई है। जायसवाल की लाइफ स्टोरी। ग्यारह साल की उम्र में यशस्वी जायसवाल बिना किसी सामान, दोस्त या परिवार के मुंबई महाराष्ट्र चले गए थे। वो अपने साथ बड़े सपने और क्रिकेट के लिए एक मजबूत जुनून लिए हुए थे। चुनौतियां के बावजूद उन्होंने डटे रहे थे। तीन साल तक वो एक तंबू में रहे थे और अपने क्रिकेट करियर को आगे बढ़ाते हुए छोटे मोटे काम भी किए। ऐसे भी दिन थे जब वो भूखे सोता था और अपनी जीविका चलाने के लिए पानीपुरी भी बेचता था। तीन साल के संघर्ष के बाद यशस्वी की प्रतिभा ने ज्वाला सिंह नामक एक क्रिकेट कोच का ध्यान खींचा। सिंह ने उनकी क्षमता को पहचाना और न ही केवल उन्हें रहने के लिए जगह प्रदान किया बल्कि उनके कानूनी अभिभावक और संरक्षक भी बने। यशस्वी जायसवाल को पहली बार साल 2015 में प्रसिद्धि मिली जब उन्होंने जैल्ट शील्ड मैच में तीन सौ उन्नीस रनों का नाबाद स्कोर हासिल किया, जिससे उन्हें Limka Book of Records में जगह मिली। तब से उन्होंने अपनी क्रिकेट करियर में काफ़ी प्रगति हासिल की है। जायसवाल की क्रिकेट करियर की शुरुआत। यशस्वी जायसवाल ने अपने लिस्ट ए क्रिकेट करियर की शुरुआत साल 2018-19 विजय हजारे ट्रॉफी में मुंबई के लिए खेलकर की थी। सत्रह साल की छोटी सी उम्र में उन्होंने लिस्ट ए क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बनकर एक असाधारण उपलब्धि हासिल की। उन्होंने झारखंड के खिलाफ एक सौ चौदह गेंदों पर 203 रनों की शानदार पारी खेली। उनके उल्लेखनीय बल्लेबाजी प्रदर्शन ने राष्ट्रीय चयनकर्ताओं का ध्यान खींचा और जायसवाल ने अंडर 19 राष्ट्रीय क्रिकेट टीम में जगह बनाई। हालांकि भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ टूर्नामेंट का फाइनल नहीं जीता, लेकिन जायसवाल के उत्कृष्ट प्रदर्शन ने उन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब दिलवाया और उन्हें प्रतियोगिताओं में सबसे अधिक रन भी बनाए थे। जायसवाल की प्रतिभा और कौशल ने जल्दी ही उन्हें क्रिकेट समुदाय में प्रसिद्ध बना दिया। कई अनुभवी क्रिकेटरों ने उनकी प्रशंसा की और उन्हें भारतीय क्रिकेट का भविष्य भी कहा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर। जून 2023 में यशस्वी जायसवाल को वेस्टइंडीज के खिलाफ भारतीय टेस्ट टीम के लिए खेलने का पहला मौका मिला। उन्होंने सीरीज के पहले टेस्ट में डेब्यू किया और कमाल का प्रदर्शन किया। उन्होंने ओपनिंग करते हुए शानदार शतक जोड़ते हुए एक सौ इकहत्तर रनों की पारी खेली। उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन ने उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार दिलवाया और उनके योगदान से भारत को जीत हासिल करने में मदद मिला। जायसवाल का IPL में सफर। साल 2020 में जायसवाल ने Rajasthan Royals के लिए इंडियन प्रीमियर लीग यानी IPL में पदार्पण किया। Rajasthan Royals ने उन्हें दो दशमलव चार करोड़ रुपये में खरीदा। उन्होंने 2023 के IPL में अपना पहला शतक Mumbai Indians के खिलाफ खेलते हुए बनाया। हालांकि दुर्भाग्य से उनकी टीम उस मैच में जीत हासिल नहीं कर सकी। 11 मई 2023 को जायसवाल ने एक बार फिर सबसे तेज IPL अर्धशतक का रिकॉर्ड तोड़कर इतिहास रच दिया। उन्होंने कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेलते हुए सिर्फ तेरह गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया। इस असाधारण उपलब्धि ने एक उल्लेखनीय क्रिकेटर के रूप में उनकी प्रतिष्ठा को और मजबूत किया। यशस्वी जायसवाल की नेटवर्थ। साल 2023 तक यशस्वी जायसवाल की अनुमानित कुल संपत्ति लगभग 2 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, जो भारतीय रुपये में लगभग 16 करोड़ है। उनकी आय का मुख्य स्रोत क्रिकेट है, जहां वो कुछ ब्रांड एंडोर्समेंट के अलावा मैच फीस और IPL सौदे से एक महत्वपूर्ण हिस्सा कमाते हैं। अपनी कमाई को तोड़ते हुए जायसवाल को 2020 की IPL नीलामी में Rajasthan Royals द्वारा दो दशमलव चार करोड़ रुपए में चुना गया था। 2022 की मेगा नीलामी में फ्रेंचाइजी ने उन्हें चार करोड़ रुपए में बरकरार रखा, जिससे उनकी कुल IPL कमाई बारह दशमलव आठ करोड़ रुपये हो गया। IPL के अलावा जायसवाल भारत ए और उत्तर प्रदेश के लिए घरेलू क्रिकेट खेलकर मैच फीस के माध्यम से भी अच्छी खासी रकम कमाते हैं। विज्ञापन के मामले में जायसवाल ने कुछ ब्रांड के साथ सौदे हासिल किए हैं, जिनमें एमआरएफ टायर्स भी शामिल है। उनकी समृद्ध जीवन शैली कोई हाई फाई एंड कारों और बाइक के स्वामित्व में परिलक्षित होती है। इसके अतिरिक्त वो सोशल मीडिया पर प्रशंसकों के साथ सक्रिय रूप से जुड़े रहते हैं। इंस्टाग्राम और ट्विटर जैसी प्लेटफॉर्म पर उनके काफ़ी फॉलोअर्स हैं। हाल ही में भारत और इंग्लैंड के बीच IDFC first bank test series चल रही है, जिस सीरीज में अब तक यशस्वी जायसवाल ने दो दो दोहरा शतक बना चुके हैं। उन्होंने सीरीज के दूसरे मैच में 209 रनों की पारी खेली थी और इस सीरीज के तीसरे मैच में ही उन्होंने फिर नाबाद 214 रनों की पारी खेली है। हम उम्मीद करेंगे कि यशस्वी जायसवाल इसी तरह भारतीय क्रिकेट में अपना प्रदर्शन करते हुए क्रिकेट करियर में रिकॉर्ड्स की नदियां बहते रहे। तो यशस्वी जायसवाल की ये कहानी, जीवन कहानी आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और हम उम्मीद करेंगे कि ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने क्रिकेट प्रेमी दोस्तों तक पहुंचने के लिए शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज Mahin Sports को फेसबुक में फॉलो और यूट्यूब में सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो हमेशा मिलते रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।